जय माता रानी दोस्तों, मैं नीता आपके अपने चैनल neeta Vikram में आपका स्वागत करती हूँ। जगदम्बा के नाम का जयकारा लगाएं, कमेंट सेक्शन में जय माता रानी ओम नमो भगवते वासुदेवाय अवश्य लिखिए। श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी को प्रिय एकादशी का व्रत आ गया है। इस दिन पे भगवान के गरुड़ ध्वज रूप का नमन करने से आपको सभी तरह के पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। जो भी आपकी इच्छाएं होती हैं सभी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं। पापांकुशा एकादशी का व्रत 27 अक्टूबर 2020 की तारीख को करा जाएगा। अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की तिथि है। इस दिन मंगलवार का दिन है। यह एकादशी आपको सभी तरह के पापों से मुक्त करा देती है। इस एकादशी के दिन पे भगवान के गरुड़ ध्वज रूप को नमन करने से मनुष्य अज्ञानतावश जिस भी प्रकार के पाप करता है और उनके लिए क्षमा मांग लेता है तो वह नरक को नहीं जाता, बल्कि उसे स्वर्ग की प्राप्ति होती है। यह एकादशी श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी को अत्यंत प्रिय है। इस दिन पर आपको एक चुटकी हल्दी से अपने घर में यह उपाय ज़रूर करना है, जिससे आपके घर में धन धान्य सदैव बना रहे। इस दिन पे किए हुए उपाय से आपकी सभी तरह की मनोकामनाएं भी पूरी हो जाती हैं। वैसे तो प्रत्येक वर्ष में 12 मासों में 24 एकादशी का व्रत करा जाता है, परंतु इस वर्ष अधिक मास होने के कारण कुल मिला के 26 एकादशी व्रत आए हैं, जिसके कारण एकादशी का पुण्य फल आप सबको अधिक से अधिक प्राप्त हुआ है। एकादशी का व्रत श्रीहरि विष्णु को अत्यंत प्रिय होता है। जो भी स्त्री अथवा पुरुष शुक्ल पक्ष की एकादशी का व्रत रखते हैं, उनके जीवन से दुर्भाग्य का नाश होता है, उन्हें पुत्र सुख की प्राप्ति होती है, जीवन में संकट नहीं आते हैं। इस प्रकार से श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी का ध्यान करते हुए एकादशी का व्रत द्वादशी युक्त तिथि में करा जाता है। यह समस्त प्रकार से सुख प्रदान करने वाला है। इस बार द्वादशी युक्त एकादशी की तिथि 27 अक्टूबर को है, क्योंकि एकादशी की तिथि 26 अक्टूबर सुबह के समय प्रारंभ होगी और इसकी समाप्ति 27 अक्टूबर को दिन में 11 बजे हो जाएगी। इसके बाद द्वादशी की तिथि प्रारंभ हो जाएगी, तो यह द्वादशी युक्त एकादशी है। एकादशी व्रत करना मनुष्य के पापों का नाश कराता है और यह है पापांकुशा एकादशी। दोस्तों, पापों के कारण मनुष्य नाना प्रकार की यातनाओं को भोगता है। इन यातनाओं को यम यातना कहते हैं। यदि आप भी अपने जीवन में कभी भी दुखी होते हैं या किसी प्रकार से कष्ट पाते हैं तो यह आपके ही कर्मों का फल होता है। इसलिए आप सभी को पापांकुशा एकादशी का व्रत ज़रूर करना चाहिए। यह एकादशी सभी पापों का नाश कराती है और जीवन में सुख सौभाग्य की प्राप्ति कराती है।
दोस्तों, यह पाप वह पाप होते हैं जिन्हें मनुष्य अज्ञानतावश करता है, परंतु यदि जानबूझकर आप अपने जीवन में दुष्कर्म करते हैं, बुरे कर्म करते हैं, उनका फल आपको अवश्य प्राप्त होता है, जिसके कारण आपके जीवन में बहुत ही कठोर दुखों की प्राप्ति होती है। इसलिए सभी मनुष्यों को श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी का ध्यान करते हुए सादा जीवन बिताना चाहिए, हरि भजन करते हुए भगवान की सेवा करनी चाहिए, जिससे जीवन में सुख सौभाग्य की प्राप्ति हो। श्री हरि विष्णु भगवान का ध्यान करते हुए एकादशी का व्रत करें। दशमी की तिथि में तामसिक भोजन न ग्रहण करें के सीधा साधा भोजन ग्रहण करें। एकादशी की तिथि में सुबह जल्दी उठ जाएं, विष्णु भगवान का नाम लेते हुए अपने सुबह के सभी कार्य कर लें और स्नान कर लें। उसके बाद भगवान के सामने जाके बैठें और मन ही मन संकल्प करें, हे श्री हरि विष्णु भगवान, माँ लक्ष्मी आपकी पूजा के निमित्त मैंने एकादशी का व्रत करा है। हाथ में पुष्प ले लें, हल्दी ले लें, तिल ले लें और वहाँ पे यदि आपने कुछ मीठा रखा है वो भी ले लें और भगवान के सामने यह सभी चीज़ें चढ़ाएं। इनको चढ़ाने मात्र से श्री हरि विष्णु अत्यंत प्रसन्न होते हैं। जैसा कि आज मैं आपको हल्दी का अचूक उपाय बता रही हूँ, तो आप इस दिन पे थोड़े से दूध में केसर मिला के श्री हरि विष्णु का यदि अभिषेक करते हैं तो आपका सौभाग्य बढ़ता है। यदि केसर नहीं है तो एक चुटकी हल्दी दूध के साथ मिलाएं और भगवान को उससे स्नान करा दें। भगवान का स्नान कराने के पश्चात उन्हें पीताम्बर यानी पीले रंग के वस्त्र पहनाएं और उसके बाद भगवान का तिलक करें। श्री हरि विष्णु भगवान का तिलक अष्टगंध के चंदन से, जो कि पीले रंग का होता है, इससे करा जाता है, हल्दी से करा जाता है और केसर से करा जाता है। यह सभी चीज़ें विष्णु भगवान को अत्यंत प्रिय हैं। काले तिलों से भगवान की पूजा करने से मनुष्य को कई गुना फलों की प्राप्ति होती है। पीले रंग के पुष्प विष्णु भगवान पे चढ़ाए जाते हैं। ऐसा करने से जीवन में धन बढ़ता है। यदि आपके जीवन में धन की बहुत कमी है तो आप प्रतिदिन सात पीले रंग के पुष्प ले आएं, उन पुष्पों पे थोड़ी सी हल्दी लगाएं और इन्हें श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी जिस तस्वीर में एक साथ हों, यह तस्वीर आपको ऐसी लेनी है जिसमें विष्णु भगवान और लक्ष्मी मैया साथ में हों, और यह सात पुष्प आपको विष्णु भगवान और माँ लक्ष्मी पे 43 डेज तक यानी तिरालीस दिन तक प्रतिदिन चढ़ाने हैं। ऐसा करने से जिन लोगों के जीवन में धन की कमी है, धन रुक नहीं रहा है, धन का अभाव महसूस होता है, वह दूर हो जाती है।
सात पुष्प आपको 43 यानी तिरालीस दिन तक प्रतिदिन विष्णु और माँ लक्ष्मी की ऐसी प्रतिमा जिसमें दोनों एक साथ हों उस प्रतिमा पे चढ़ाने हैं, क्योंकि जहाँ श्रीहरि विष्णु का वास होता है वहाँ महालक्ष्मी वास करती हैं। भगवान को फूल अत्यंत प्रिय होते हैं। जो भगवान पे फूल अर्पित करता है भगवान उनके घरों में दीर्घ काल तक वास करते हैं। इसलिए पीले रंग के पुष्प के ऊपर थोड़ी सी हल्दी का छिड़काव करें और सात पुष्प, जी हाँ, आप एक बार में सात पुष्प चढ़ाएं और ऐसा 43 यानी तिरालीस दिनों तक करेंगे तो आपके जीवन में जो आपको धन संबंधी दिक्कतें महसूस हो रही हैं वो दूर हो जाएंगी। विष्णु भगवान की कृपा विशेष तौर पे उन सभी भक्तों पे होती है जो इस प्रकार से छोटे-छोटे प्रयोग करते हैं, अपने नित्य कर्मों को करते हैं, आचरण अच्छा रखते हैं और किसी भी तरह के व्यसनों में नहीं पड़ते। आपको कार्मिक होना बहुत ज़रूरी है। कोई भी उपाय, कोई भी टोटका तभी अपना असर दिखाता है जब हम अपने कर्म करते हैं और भगवान से प्रार्थना करते हैं। यह एकदम सात्विक उपाय है। इस उपाय को आप सत्ताईस अक्टूबर 2020 से शुरू कर सकते हैं। इसके बाद गुरुवार का दिन है, आप उस दिन से भी इस उपाय को कर सकते हैं, वरना आप चाहें तो शरद पूर्णिमा से भी इस उपाय को शुरू कर सकते हैं। इस उपाय को आप अगर किसी और दिन पे ये वीडियो देख रहे हैं तो किसी भी गुरुवार से शुरू करें और 43 डेज़ तक या तिरालीस दिन तक उपाय को करें, आपको ज़रूर इसके फल की प्राप्ति होगी। अब हम बात कर रहे हैं पापांकुशा एकादशी के विषय में। इस दिन विष्णु भगवान को पीली मिठाई का भोग लगाएं, उस पे तुलसी दल जरूर अर्पित करें। विष्णु भगवान को बिना तुलसी दल के भोग अर्पित नहीं करा जाता है। पूजन अर्चन करें, प्रार्थना करें। इस दिन पे विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ सुनना कई गुना फल देता है। जो भी विष्णु भक्त एकादशी का व्रत करते हैं उनके जीवन में दुख दारिद्र्य नहीं आता। हरि भक्ति जहाँ होती है वहाँ कोई कष्ट नहीं होता। इसलिए आप भी अपने अपने महत्व यानी अहंकार को त्याग के भगवान की शरण में रहिए, हरि भक्ति करिए। भगवान का काम करने से, भगवान का नाम करने से सभी दुख संकट दूर हो जाते हैं। साथ ही साथ जो लोग प्रतिदिन अपने मस्तक के बीचों बीच पीले रंग का टीका लगाते हैं, एक चुटकी हल्दी में थोड़ा सा केसर मिला के यह पीले रंग का तिलक आप तैयार करके अपने मंदिर में रख सकते हैं। जब भी आप यह पीले रंग का हल्दी और केसर का तिलक अपने माथे के बीचों बीच लगाते हैं, यह आपकी आकर्षण की शक्ति बढ़ा देता है। जिन लोगों के काम नहीं बनते, इंटरव्यूज़ में सफलता नहीं मिलती, उन्हें इस उपाय को ज़रूर करना चाहिए। प्रतिदिन यह हल्दी और केसर लेके अपने माथे पे लगाएं।
थोड़ा सा आप इसे गणेश भगवान के चरणों में भी चढ़ा के उसके बाद भी अपने माथे पे लगा सकते हैं। तो जिस तरह से श्री गणपति भगवान विघ्नों का नाश करते हैं, उसी प्रकार से यदि आपके काम नहीं बन रहे, आपको नौकरी नहीं मिल रही है, सफलता नहीं मिल रही है, तो इस हल्दी और केसर का यदि आप प्रयोग करेंगे तो आपके काम ज़रूर बनने लगेंगे, कामों में रुकावटें नहीं आएंगी। विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी का पूजन अर्चन श्रद्धा भक्ति के साथ प्रतिदिन करा जाना चाहिए। यदि आपके घर में श्री विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी की एक साथ कोई प्रतिमा नहीं है तो आप अपने घर में श्री यंत्र रख सकते हैं। श्री यंत्र भी अगर नहीं है तो आप अपने घर में केवल मंत्र जाप करके भी भगवान को प्रसन्न कर सकते हैं। ओम ह्रीम, ये माँ लक्ष्मी का बहुत ही पसंदीदा मंत्र है। इसको आप प्रतिदिन कम से कम आधा घंटा अपने घर में बोलने की आदत बनाएं। आप देखेंगे स्वतः ही महालक्ष्मी इस मंत्र की ऊर्जा से आपके घर में उपस्थित रहने लगेंगी। मंत्र बहुत छोटा सा है, ओम ह्रीम। और आज जैसा कि पापांकुश कुशा एकादशी है, इस दिन पे विष्णु भगवान के मंत्रों का जाप करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय एवं ओम नमो नारायणाय। इस तरह से एकादशी व्रत में पूजन अर्चन करिए। सुबह शाम की और पूजा कैसे करनी है, शाम में दिया कहाँ लगाना है जिससे आपके दुखों का नाश हो, इसके लिए वीडियो है, आप वो neeta Vikram चैनल पे जाके देखिए। और बाकी की पूजा श्रद्धा के साथ करिए, हो सके तो रात्रि जागरण करिए, भगवान के जाप ज़रूर करिए। भगवान ही आपके जीवन में आपका भला करेंगे, आपके सब दुख संकट हरेंगे। अगली बार एक नया वीडियो लेके जल्दी ही आपसे मिलती हूँ। तब तक के लिए जय माता रानी। आप लोग अपना ख्याल रखिए। आज का वीडियो यदि पसंद आया तो इसे लाइक करिए और अभी तक यदि neeta Vikram चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए और चैनल सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching my video friends. जय माता रानी।